अगर आपके दात में कीडा लगा हुआ है और आप इससे बहुत परिशान है कीडा लगने की वज़े से आपके दात में दर्ध होता है और धीरे धीरे जो कीडा है वो दात को खोकला करता जा रहा है इतना खोकला कर चुका है कि जो नसी है नसों तक में इसका जो दर्ध है वो कि जबड़ा होता है उसमें फैल जाता है पच्चे बिचारे बहुत परिशान ओर इस दर्द से समझ में नहीं आथा घर में कि हम क्या करें कि बच्चों की परिशानी कैसे दूर करें और यह जो दर्द है ना दात का दर्द इतना भ्याणक होता ना इतना इसका sa तरहां नहीं आखते हैं दर्द होता है धीरे यब अकन पटी के तरफ ध्यालने लगजाता है और धीरे धीरे आपके सर में mitad होने लग जाएगा अगर दात के डर्द सेट में इतना भयानक होता है बुद नींद नी दaranव होगाप है में ये लेनी है टो को आदे करें तो इस तरह से OUTरफ है इस नहीं देख लेना है ये बोत साबुन साबुन की तरह नहीं लेनी है चाने मैं तो चाहिए तभी आपको यह जो पाई है यहाँ पाया करे गात抗ेश ह Congrats to抄 obtain inté affirming suit को सबसे पहले हम कूट लेंगे इसका Kita बिलकुल बारिक ठीक से अपने क्यष्टा पीशण बना लिया हैitary अभी powder को हमने इस्तिमाल कैसे करना है कॉल एंक क्या है इस कर लेती ale हमेशा अपने घर में रखे दात का दर्द कभी भी किसी को भी हो सकता है तो बहुत ही कारगर है यह जो फिट करी का जो पाउडर में बता रही हूं तो इस वीडियो को आप जाद से जादा शेयर करना ताकि जिसको भी जुरत हो तो उसको इसको इस्तेमाल कर सके तो यह देखे में हम लेंगे पानी तो दोड़ाई सो एमल के आसपास आप पानी ले लेना और इस पानी में हम डालेंगे वन फोर्टी स्पून फिट करी का पाउडर इससे जादा नहीं डालना है लेवल करके लेना वन फोर्टी लेना है आपने और वन फोर्ट लेना है आपने सेंधा नम लेना है ब्रत्वाला नमग नमग 162 को जानान जाता है तो अभी जो हमने मिला है जो दोनों चीजे रहे है इसनी क्ना चाहिए थोड़ा सा था पाणी मुह लेना फिर इससे पुल्ला करना शर्मometள नमगा ने अगर मातली है फिर उसको थूख देना फिर कुला करना फिर थूख देना तो पूरा गिलास आपने ऐसे ही खाली करना है और हाँ ध्यान रखीगा इसको पानी को आपने पीना नहीं है ये गले के अंदर नहीं जाना चाहिए बस कुला करना है फैक देना है फैक देना है तो पूरा गिलास कम लिया है मैंने फिट करी का पाउडर ले लेना और इसमें हमने डाला है सर्सों का तेल सर्सों का तेल देखिए कोशिच करना कि मिलावटी ना हो और इसनल सर्सों का तेल हो तो ज्यादा अच्छा है कच्ची घानी का तेल होना चाहिए अब सर्सों का तेल हमने मिला दिया फिट करी के पाउडर में अब लेनी है आपने छोटा सा रूई का टुकड़ा अब इस रूई के टुकड़ों को आपने सरसों के तेल और फिट करी वाले चुरुन में अच्छी तरह से डुबो देना है और फिर रखना है दान्त के बीच में जहां भी दर्द है या जिस दान्त में भी कीड़ा है ना उसके बीच में आपने रखना है हाँ लार आपके बनेगी लार को आपने थूकते जाना है और कम से कम 10 मिनट आप इसको दान्त के नीचे रखे धीरे धीरे जो दर्द है आपका गायब होने लगेगा और दान्त में अगर आपके कीड़ा है तो इससे कीड़ा भी मर जाता है तो बस दो चीजे जहार रखना कि पानी को एंदर नहीं लेना हो यानि पीना नहीं है जब दात का दर्ध हो तो और दोनों दात के बीच में इसे दबागे रखा लिए ना दात में जसे दर्ध है पिर उपर से इस तरह से आपने दबाले ना के आके आप कम से कम 10 मिनिट के लिए बैठ जाना और लार बनेगी उसको आपने थूपते जाना है। वीडियो कैसी लगी जरूर बताईएगा हैं मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में जब भी आपके दाट में दर्ध हो तो एस उपाई को कीजीगा और बताईएगा आपको इससे कितना फैदा हुआ।